इस किताब के सारे विचार लेकक द्वारा इतिहास और तत्काल की कड़ी रिजर्च के बात लिखे गए हैं इन विचारों का इतिहास और वर्तमान से पूरा पूरा संपन्ध है इस किताब में बताये कई भविश्य आपको हैरान कर सकते हैं तो खुले दिमाग से इस विडियो को देखिए और याद रखिए आपका भविश्य आपके हाथ में है मैं इनसान हूँ मेरा जनब इस धर्थी पर अलग से नहीं हुआ मेरे यहां होने के बीचे एविलूशन या प्रकरती का बहुत बड़ा हाथ है एविलूशन की बज़र से एक सिंगल सेल प्राणी बंदर बना और बंदरों से मैं बना मेरे इतिहास की शुरुवात में मैं जिन्दा रहने के लिए गांस भूस खाता था जानवरों का शिकार करता था नदियों से पानी पीता था मेरा मरना और जीना नदी जानवर और पशु पक्षियों पर निरपर था तो मैं उन्हें पूचने लगा ताकि मैं उन्हें खुश रख सकूँ ताकि मैं जिन्दा रह सकूँ उनसे बात करने के लिए मैंने गाने बनाए कहानिया बनाई जो मैंने अपने बच्चों को सुनाई ताकि वो भी इन भगवान को खुश रब कर जिन्दा रह सके धीरे धीरे मैंने अपनी समझदारी से खेती करने लगा और चानवरों को पाल कर मैंने धर्दी की प्रकर्दी पर विजय प्राप्त की तब मेरा भगवान बदला मेरा भगवान सूरज, चान्द और बारिश हो गए क्यों? क्योंकि अब मेरा जीवन इनके हाथों में था जब बारिश होगी तो मेरे खेतों को पानी मिलेगा सूरज की रोश्णी से मेरे खेत मुझे खाना देंगे मेरा भगवान अब धर्दी पर नहीं आसमान में रहता था उस भगवान से बात करने के लिए मैंने लिखना सीखा मैंने कहानिया लिखी और ये कहानिया मैंने अपने बच्चों को पढ़ानी और लिखनी सिखाई ताकि वो भी उस भगवान को खुश रख कर जिन्दा रह सके आज मेरा भगवान कहीं और है और कल भगवान कहीं और होगा आगे जानने के लिए देखते रहिये सो वो कहानी थी है हमारी जब हमने अपनी जर्णी हंटर और ग्यादर से शुरू करी और हम अग्रिकल्चरल रेवल्यूशन पर आए और आपने देखा कि जो जो चीजे हमारे सर्वाइवल के लिए जरूरी थी वो हमारे लिए भगवान बनती रही आज हम अग्रिकल्चरल रेवल्यूशन से निकल कर इंटेलेक्शल रेवल्यूशन पर आ गए है आज भगवान कहीं और नहीं हमारे अंदर की नॉलेज है जैसे कि सब कहते हैं कि अपने अंदर की सुनो अपने पैशन को फॉलो करो अपने आपको खुश रखना सीखो So, आज के टाइम पर आज सवाइवल डिपेंज ओन नॉलेज नॉलेज हेल्पस यू मेक मनी और मनी हेल्पस यू सवाइब नॉलेज मतलब सिरफ किताबी ग्यान नहीं नॉलेज किसी भी टाइप की हो सकती है गाड़ी ठीक करने की नॉलेज बिजनिस चलाने की नॉलेज बच्चो को पढ़ाने की नॉलेज आज आपके पास जितनी नॉलेज होगी आप उतने ही ज्यादा सक्सेस्फुल होंगे जिस जिस कंट्री ने ये एक्सेप्ट कर लिया कि नॉलेज is the new वहीं जो जो कंट्री आज भी आसमान में अपने भगवान को ढून रही है वो नॉलेज को नया भगवान एक्सेप्ट नहीं कर पाई और वो कंट्री आज वाइलेंस, हंगर और पौवर्टी से लड़ रही है आज हम स्लोली एक नए एरा में एंटर कर रहे हैं जहां पर नॉलेज के साथ साथ एक और भगवान होगा आज आप सोचिए कि आपकी लाइफ को धीरे धीरे क्या बदल रहा है डेटा, कंप्यूटर से मिली हुई इन्फॉमेशन So, welcome to डेटाइजम मुझे पता है काफी लोगों को ये बात बहुत अजीव लगेगी मुझे भी लगी थी पर मैं अब आपके सामने कुछ ऐसे फैक्स रखूँगा जो आपको सोचने पर मजबूर करेंगी आज करोना वाइरिस से लड़ने का सबसे बड़ा वेपन है डेटा हम पेशन्स की बॉड़ी से डेटा लेकर वैक्सीन बना रहे हैं गवर्मेंट्स एक दूथरे से डेटा लेकर लॉगडाउन जैसे मेजर ले रही है ताकि वो आपको बचा सके डेटा आपकी आज परसनल आइफ भी बदल रहा है आज आपको गूगल बताता है कि कौन से रेस्टरॉंट में जाके खाना है जीपिएज बताता है कि कौन सा रस्ता लेना है आने वाले टाइम में तो डेटा पूरी बॉड़ी के बार में बता पाएगा आपको आपके heart attack आने से पहले ही पता चल जाएगा कि आपका heart कमजोर हो रहा है और data आपको बताएगा कि क्या खाए, क्या exercise करे तो imagine जो data की नहीं सुनेगा वो life में ज्यादा आगे नहीं जा पाएगा तो data पे हमारा survival depend करेगा तो इसका मतलब है data हमारा आप भगवान होगा तो उन कंट्रीज का क्या जो आज भी आसमान में भगवान को ढूंती है वेल, भगवान तो हमेशा बदले हैं और बदलते रहेंगे मानो या ना मानो So guys, I hope this video ने आपको सोचने पे मजबूर किया होगा This book talks about all these concepts and much more for his amazing info. If you guys want to use his powerful voice in any of your videos do contact him. You can find his contact details in the description box below and if you like this video do give a thumbs up and don't forget to survive, I mean subscribe. See you in the next video. Happy reading!